हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी साइकोलॉजी क्लासेस में। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक एग्जाम पेपर के बारे में जिसका नाम है psychopathology, जो कि साइकोलॉजी का पेपर है एम ए second semester का, ठीक है। तो ये जो एग्जाम पेपर है ये 2017 का है, 2017 का है। इसमें देखो हम बता रहे हैं, आप और वीडियो देखोगे उसमें मैंने बताया है कि जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने उसमें बताया है। रेगुलर प्राइवेट स्टूडेंट का क्या रहता है, कितने नंबर का एग्जाम पेपर होता है, तो ये जो है मैं इसमें भी बता देती हूँ, लेकिन आप और वीडियो देखोगे तो उसमें आपको और अच्छे से मिल जाएगा, ठीक है। तो क्या है उसमें मैंने और ज़्यादा बताया है। तो यहाँ पे जो एनी फाइव लिखा हुआ है ये है कि कोई पांच क्वेश्चन करने हैं। यहाँ पे उन्होंने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, टेन क्वेश्चन दिए हैं आपको, उनमें से एनी फाइव कोई भी करने हैं, ठीक है, कोई भी फाइव करने हैं। आपकी वर्ड लिमिट है जो पचास है, ठीक है, शब्द सीमा पचास है। और अब आपको करना क्या है, जैसे ही आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मिलेंगे तो वहाँ से हर यूनिट से आपको लॉन्ग आंसर टाइप मिलता है और शॉर्ट आंसर टाइप। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे यूनिट से आपको पता नहीं चल रहा होगा कौन सा यूनिट, तो कभी-कभी क्या है वो एग्जाम पेपर जैसे लॉन्ग आंसर टाइप में क्वेश्चन देते हैं ना यूनिट वाइज, ऐसे ही वो शॉर्ट आंसर टाइप में भी दे देते हैं हर एक के अथवा में एक, ठीक है। तो ये तरी, ये, ये भी रहता है। अब आप क्या कर सकते हैं, इनको देखो पहले तो यहाँ पे देखो जो एग्जाम पेपर है वो हंड्रेड नंबर का पूरा आता है, ठीक है। और क्या बोलते हैं जो प्राइवेट स्टूडेंट के लिए हंड्रेड का आता है और रेगुलर स्टूडेंट के लिए एट्टी फाइव का, ठीक है। क्योंकि रेगुलर स्टूडेंट जो होते हैं उनका क्या है कि रेगुलर स्टूडेंट के इंटरनल असाइनमेंट होते हैं पंद्रह नंबर का एक हर सब्जेक्ट का, ठीक है ना, प्रत्येक सब्जेक्ट का एक होता है। तो उसमें क्या है कि उनका पंद्रह नंबर वो और एट्टी फाइव ये, एट्टी फाइव प्लस फिफ्टीन आपके हो जाते हैं हंड्रेड, ठीक है, इस तरीके से। तो अब यहाँ पे हम आपको क्वेश्चन पढ़ के बताते हैं, मनोशारीरिक रोगों से क्या आशय है। देखो इस पे मैंने जो पेज नंबर लिखे हुए हैं पेंसिल से, अरुण कुमार जी की एक बुक है हिंदी मीडियम की जिसका नाम है एबनॉर्मल साइकोलॉजी, ठीक है। तो एबनॉर्मल साइकोलॉजी जो है आप उस वाली बुक में इसको देख सकते हैं, two hundred forty eight page number पे आपको ये वाला जो क्वेश्चन है इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अल्सर के मनोवैज्ञानिक कारण बताइए, ठीक है। और नेक्स्ट है व्यक्तित्व विकार क्या है। इसके नेक्स्ट में जो क्वेश्चन है वो है समायोजन विकास से क्या आशय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लघु शीर्षता क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बौनापन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनः चिकित्सा से क्या तात्पर्य है, what is psychotherapy. Next question है सांकेतिक व्यवस्था टोकन इकोनॉमी क्या है, what is token economy. ध्यान क्या है, व्हाट इज मेडिटेशन, ठीक है। तो ये एडवांस जनरल, इसके जो जिसके नीचे एडवांस लिखा है इसका मतलब ये है एडवांस जनरल साइकोलॉजी एक बुक आती है अरुण कुमार जी की, ये उसका है, ठीक है।
उसमें मिला था। तो बायो फीडबैक से आप क्या समझते हैं? What do you understand by biofeedback ठीक है? नेक्स्ट अब आपका आ गया है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन जिसमें देखो यूनिट फ़र्स्ट लिखा हुआ है। ये जो आपका बारह और बारह नंबर जो है ट्वेल्व नंबर रेगुलर स्टूडेंट के लिए होता है और फोर्टीन नंबर प्राइवेट स्टूडेंट के लिए। अब नंबर क्या है कि ये आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है, वो किस टाइप से क्वेश्चन देते हैं। अगर वो वहाँ पर हो सकता है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, वो थ्री नंबर का एक दे दें तो यहाँ पे जो है वो नंबर यहाँ पे ज़्यादा कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, ठीक है। अब वहाँ पे जो सिक्स नंबर का जो क्वेश्चन होता है ना शॉर्ट वाला, वो प्राइवेट स्टूडेंट के लिए होता है फाइव नंबर का होता है रेगुलर स्टूडेंट के लिए, ठीक है? क्लियर अब देखिए, अब यहाँ पे उन्होंने फ़र्स्ट क्वेश्चन जो पूछा है यूनिट फ़र्स्ट से लॉन्ग आंसर टाइप में, मनोशारीरिक रोग के कारणों पर प्रकाश डालिए, ठीक है? इसके अथवा में इन्होंने बताया मनोदैहिक हृदय वाहिनी विकृति का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है इकाई इकाई टू, ठीक है? यूनिट टू, इकाई दो से देखते हैं अपन द्रव्य संबंध विकृतियों के प्रकारों का वर्णन कीजिए। इसके अथवा में जो क्वेश्चन दिया है, भक्षण विकृतियाँ के लक्षण, कारण व उपचार का वर्णन कीजिए। ईटिंग डिसऑर्डर होता है भक्षण विकृतियाँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि अथवा लिखा हुआ है, अथवा का मतलब ये होता है आपको इन दोनों में से कोई एक करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट यूनिट थ्री पे आते हैं, तो यूनिट थ्री पे आप देखिए, मानसिक मंदता के नैदानिक प्रकारों का वर्णन कीजिए। इसके अथवा में दिया गया है मानसिक मंदता हेतु प्रशिक्षण कार्यक्रमों का विवरण दीजिए, ठीक है। State training programme for mentally related sorry retarded children, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट है यूनिट फोर, यूनिट फोर से क्वेश्चन पूछा गया है रोगी केंद्रित चिकित्सा पद्धति का वर्णन कीजिए। तो डिस्कस क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी, ठीक है। इसके अथवा में दिया गया है समूह चिकित्सा पद्धति का वर्णन कीजिए, तो डिस्कस ग्रुप थेरेपी। अब जो यूनिट फाइव है, यूनिट फाइव से देखो कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। यूनिट फाइव से पूछा गया है मनोगत्यात्मक चिकित्सा पद्धति का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन इसके अथवा में जो दिया गया है वो है अस्तित्व परक चिकित्सा पद्धति पर प्रकाश डालिए। तो इस तरह से जो है आपका ये वाला एग्जाम पेपर भी मैंने पूरा बता दिया है। आई थिंक आप सभी को समझ में आ गया होगा। तब तक के लिए लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जाम पेपर के साथ।